हेलो एवरीवन, मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे Chourasia Agro फार्म पे। सो गाइस, आज आप देख सकते हैं, आज है फ़र्स्ट ऑफ़ मे और मैंने जो लास्ट वीडियो pumpkin का अपडेट डाला था वो डाला था सिक्सटीन ऑफ़ फेब्रुआरी को। सो, आज एग्जैक्ट जो है हमारे फिफ्टीन डेज़ हो गए हैं, पंद्रह दिन हो गए हैं और उस टाइम पे मैंने हर पौधे पे यूरिया का यूज़ किया था, ठीक है। और साथ के साथ हमने जो मेन स्टेम होता है, जो तना होता है, जो मुख्य तना होता है पेड़ का, उसको हमने ऊपर से कट कर दिया था, काट दिया था, जिसको हमने वन जी कटिंग का नाम दिया था, ठीक है। तो उससे क्या हुआ, वो दोनों चीज़ हमने किया था, यूरिया किया था बरवार के लिए पौधे का, और जो हमने तने को काटा था वो काटा था क्योंकि जो मेन तना होता है उस पर ज़्यादातर मेल फ्लावर आते हैं, नर नर फूल आते हैं, तो उससे हमें कोई फ़ायदा नहीं होता है और हमें चाहिए फीमेल फ्लावर, ठीक है, जो फीमेल मादा फूल है वो चाहिए। सो इसी वजह से हमने काटा था। तो आज आप देख सकते हैं लगभग पूरा पंद्रह दिन होने के बाद यहाँ पे जो पौधे हैं उसका आप ग्रोथ देख सकते हैं। आप अगर चाहें तो मेरा जो लास्ट वीडियो है उस पर भी आप जाके अपडेट देख सकते हैं। उस वीडियो को आप देखिएगा और उसके बाद इस वीडियो के साथ कंपेयर करके देखिएगा कि उस वीडियो में से इस वीडियो में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आया है, बहुत ज़्यादा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एक तने को जब हमने काट दिया था उसके बाद बहुत सारा तना निकला है जो मेन ब्रांच है उससे, और उसके उसके अलावा इस पे देखिए हमने नहीं काटा था, ये जो आप पौधा देख रहे हैं इस पे हमने नहीं काटा था, इस साइड को हमने छोड़ दिया था, ठीक है। तो देखिए बस एक ही है और उसी के जगह पे आप इस पौधे को देखिए, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा ही ग्रोथ आया है और साथ के साथ काफ़ी सारे नए तने भी आए हैं। बस अभी इनको दोबारा जैसा कि पंद्रह दिन हो चुका है, ठीक है, तो अभी ग्रोथ तो काफ़ी अच्छा है। अब हम इस पे यूरिया का यूज़ हो गया, अब हम इस पे करेंगे कल के डेट पे सुपर का यूज़ करेंगे, ठीक है। सुपर को मैं जो है, जो इसका जड़ है, जड़ के आसपास दे के और उसके बाद वापस से पानी दे देंगे तो वो सारा चीज़ जो है पौधा खींच लेगा। जनरली ऐसे नहीं देते हैं लोग, बोलते हैं कि मतलब साइड में थोड़ा गड्ढा करके उसके बाद थोड़ा देना चाहिए ताकि थोड़ा जो है निराई गुड़ाई भी हो जाए और साथ के साथ उसके पौधे को डायरेक्टली मिल जाए। लेकिन अभी आप ये जो पौधा है इस पे देख सकते हैं, इस पे अगर आप साइड में निराई गुड़ाई करने जाएंगे तो यहाँ पे जगह ही नहीं है, आप कहाँ पे करोगे। तो उससे अच्छा है कि एक बार ऐसे ही पाउडर का तरह चारों साइड पे ऐसे दे के और उसके बाद आप अगर इस पर पानी वापस से दे दो तो सारा चीज़ पौधे को ही मिल जाता है। थोड़ा वेस्ट जाता है, ठीक है वो बात भी, लेकिन फिर भी एज़ कंपेयर टू अगर आप अभी एक लेबर अगर लगाते हो और उस पर जितना खर्चा करोगे उसको एक दिन दो दो तीन दिन यहाँ पे लग जाएगा हर ब्रांच को हटा के, आ, मतलब हर जो तना है उसको हटा के वहाँ पे साफ़ करके फिर जो सुपर दे के और फिर से बंद मतलब ढकने में, तो उससे अच्छा है कि डायरेक्टली दे दो। थोड़ा मोड़ा अगर वेस्ट भी जाता है तो वो ठीक है।
ठीक रहेगा। तो कल के डेट पे मैं मॉर्निंग में ही दे दूँगा, ठीक है? क्योंकि अभी ज़्यादा मुझे फ्रूटिंग्स का ज़रूरत है। कहीं कहीं पे आप देख सकते हो फूल आया है, फल भी आया है, ठीक है? और फल का ग्लेज भी जो है वो काफ़ी अच्छा है। तो कल सुपर डालते हैं, फिर मैं आपको अपडेट करूँगा कि सुपर डालने के बाद अगला जो अपडेट होगा हफ़्ते दिन बाद दूँगा, तब आपको पता चलेगा कि हाँ कितना ज़्यादा फ्रूटिंग्स आया है और फ्रूट का क्वालिटी क्या हो रहा है। क्योंकि ये जो प्लांट्स होते हैं ना, ये हो गया लौकी हो गया, करेला, ये सब में क्या होता है कि सुपर ज़्यादा चाहिए और बाकी चीज़ थोड़ा कम होने से भी चलता है। ये देखिए गाइस, ये जो आप देख सकते हैं एक फल है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये देखिए छोटा छोटा फूल तो आया है वहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं और एक फल है। इसी तरह इसी तरह इस पौधे में भी देख सकते हैं, यहाँ पे एक फल है, यहाँ पे एक फल है, हम्म इस साइड पे भी है, यहाँ पे भी देख सकते हैं आप एक है, ये जो है, फिर ये है। इसी तरह हर पौधे पे तीन चार तीन चार इस तरीके से हैं। और ये जो ब्रांचेस अब जो तना है वो देखिए, इसको मैं ठीक करूँगा अभी, इसको उठा के जैसे कि इसको वापस से बेड पे रख दूँगा ताकि चलने फिरने में आसानी हो, ठीक है गाइस। तो इतना ही है, उसके बाद मैंने कुछ नहीं किया था, बस पानी ही पानी दिया था इसको। ये जो पौधा है इस पर आप देख सकते हैं कि ये पौधे का पत्ता जो है वो पीला पड़ जा रहा है। क्यों पड़ रहा है पत्ता पीला, समझ में नहीं आ रहा है। हम्म लग रहा है कि ऐसे कि एक बार के लिए सोच रहा हूँ कि शायद ये पुराना पत्ता होगा इसीलिए पीला पड़ जा रहा है, लेकिन देखते हैं इसके लिए कोई मेडिसिन अगर हुआ तो क्यों हो रहा है। ये देख सकते हैं ये जो फल है, ये जो फल है, हम्म यहाँ पे आप देख सकते हैं, इधर भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी दो फल हैं, ठीक है, यहाँ पे भी फल है। इस पे अभी क्या करना है, एक स्प्रे चाहिए। ये देखिए, ये जो आप देख सकते हैं ना, ये देखिए, ये जो मक्खियाँ हैं ये बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है, शायद इसके वजह से कुछ फल मैं आज ही के डेट पे, अभी शाम तो हो गया लेकिन आज ही मैं एक स्प्रे करने वाला हूँ इस पर, ठीक है, अभी जाके एक स्प्रे करता हूँ उसमें। तो गाइस इतना ही था, ये आप खुद देख लीजिएगा और खुद कंपेयर कर लीजिएगा कि ग्रोथ कैसा हुआ है जो हमने मेन तनाई को काटा था उसके बाद। और उसके बाद गाइस ये जो है भिंडी का अपडेट है, ये देखिए भिंडी, भिंडी अभी हो रहा है, ये देखिए यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, सिर्फ दो दो पत्ता हुआ है, कहीं कहीं पे तीन पत्तियाँ आई हैं, नहीं तो दो दो पत्ते हैं। और इस पे गाइज मैंने क्या किया था कि जहाँ जहाँ पे आ, मतलब पौधा नहीं था वहाँ पे मैंने वापस से बीज को लगाया है। कहीं कहीं पे है ऐसा कि नहीं जमा था तो वहाँ पे हमने वापस से बीज लगाया है।
ठीक है, और भिंडी में अभी कुछ नहीं किया है, भिंडी में जस्ट हमने एक फंगिसाइड स्प्रिंट का एक फंगिसाइड आता है, कोई सा भी आप फंगिसाइड स्प्रे कर सकते हो, क्योंकि क्या होता है कि भिंडी में जब पौधा निकलता है ना तो उसके आसपास जो क्या होता है कि जो फंगस होते हैं, वो फंगस मिलके इसका जो यहाँ पे शायद उसको कॉलर रोट या कुछ बोलते हैं, वहाँ पे यहाँ पे सूख जाता है। तो उसी, उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि पौधा निकलने के बाद हमें एक फंगिसाइड का स्प्रे करना पड़ता है और फंगिसाइड स्प्रे करने के बाद वो प्रॉब्लम नहीं आता है। तो हमने फंगिसाइड का तो स्प्रे कर दिया है, परसों किया था, आज एक तारीख है, सत्ताईस के अराउंड किया था, सत्ताईस को या छब्बीस को किया था। उस टाइम पे पता नहीं मतलब हड़बड़ी में स्प्रे कर दिया था, वीडियो बनाना भूल गया था। बाकी गाइस ये देख सकते हैं प्लांट जो हमारा पौधा है, हम्म, ये जो पौधा है इसका भी ग्रोथ बहुत अच्छा है, बस मेरा ही नज़र ना लग जाए। <laughs> ठीक है गाइस, तो बस इतना ही था। ये देखिए इस जगह पे हमने भिंडी नए से लगाया था, यहाँ पे भी नहीं जमा था तो यहाँ पे भी लगाया था भिंडी। यहाँ पे तो एक है, यहाँ पे एक है, यहाँ पे एक है। गाइस मैंने मैंने दूसरे लोगों का भी भिंडी देखा है जिसपे कि काफ़ी सारा उनको मतलब मेहनत करना पड़ता है गाछों मतलब पौधे को इतना बड़ा भी करने के लिए, या इतना बड़ा होता ही नहीं है क्योंकि वहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा देना पड़ता है और साथ के साथ धूप जब देता है तो सारा पानी ऊपर मतलब वापस से सूख जाता है। तो इसी वजह से मैंने ये जो कोहड़ा है, pumpkin है, उसके बीच में भिंडी लगाने का मकसद ये था कि इसमें धूप थोड़ा कम पड़ेंगे। कहीं कहीं पे आप देख सकते हो, जैसे कि अगर सूरज इधर है, सूरज जब पूरब के साइड पे है तो इस साइड को छाँव मिलती है, फिर शाम के टाइम पे थोड़ा धूप मिलता है। ये जो पत्ता जितना बड़े बड़े होंगे उतना वो छाँव में बढ़ेगा और थोड़ा जब बड़ा हो जाएगा, मान लीजिए दस इंची, बारह इंची, पंद्रह इंची का, तब तो वो डायरेक्ट इस पत्ती से ऊपर ही आ जाएगा। तो उस टाइम पे फिर इनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जड़ जो है हमेशा ठंडा रहेगा, जड़ जो है हमेशा ठंडा रहेगा और बाकी पौधे जो है वो ऊपर रहेंगे। भिंडी के बारे में बोल रहा हूँ। सबसे ख़राब पौधा यही है, एकदम ग्रोथ नहीं किया, पता नहीं। सो इसी तरीके से है गाइस, भिंडी भी अभी तक ठीक ठाक है, अभी तक तो ठीक है, देखते हैं आगे चल के क्या होता है। बस वेट कर रहे हैं एक बारिश का, एक बारिश आ जाए सब हरा भरा हो जाएगा। ठीक है, तो भिंडी में अभी फ़िलहाल कुछ नहीं करना है। कल के दिन बस मैं ये काम करता हूँ कि जो अपना पौधा है, जो pumpkin है, कोहड़ा है, उस पर थोड़ा सुपर का यूज़ करता हूँ और फिर एक दिन और मान लीजिए कि तीन से चार दिन बाद जब एक बार पानी दे दूँगा, उसके बाद मैं ट्वेंटी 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 जो उस टाइम पे यूज़ किया था, ठीक है, जिसमें कि ट्वेंटी परसेंट होता है nitrogen, twenty percent phosphorus, potash होता है ज़ीरो और उस पर सल्फ़र होता है ट्वेंटी परसेंट। तो उसको मैं वापस से पौधे में दूँगा, लेकिन अभी नहीं तो हफ़्ते दिन बाद मतलब कल सुपर यूज़ करने के बाद जब दो दिन बाद पानी दे दूँगा, एक दिन दो दिन बाद पानी दे दूँगा, उसके बाद उसको यूज़ करेंगे। ठीक है, तो अभी बस यही जो थोड़ा जगह है वो आप देख रहे होंगे कि सफ़ेद मिट्टी पूरा दिखाई दे रहा है, वरना बाकी जगह पे पत्तियों ने ढक दिया है। अभी और भी ग्रोथ करवाना बाकी है। ठीक है गाइस, तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नेक्स्ट जो भी अपडेट होगा वो देंगे। और अगर आप चाहते हैं मेरे साथ जुड़े रहना, मैं मतलब दिखाना चाहता हूँ कि करके अभी आप मेरा जो साढ़े तीन एकड़ का प्लॉट है और मैं उस प्लॉट पे जो लोग बोलते हैं कि किसान सुसाइड कर रहे हैं, बहुत जगह से कंप्लेन आता है किसान लोगों का इनकम नहीं हो रहा है, तो उस चीज़ को मैं गलत साबित करने पे लगा हुआ हूँ, ताकि मैं लोगों को दिखा पाऊँ कि अगर आप अच्छी तरीके से मैनेज करके अगर करते हैं तो आप प्रॉफिट कमा सकते हैं। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मैं अभी प्रॉफिटेबल हो गया हूँ, मैं खुद ही अभी बहुत बड़ा लॉस पे मतलब हूँ। लगभग मेरे इस फार्म पे मैंने लगभग अभी तक तीन लाख के अराउंड पैसे मतलब लगा दिए हैं, तीन लाख के आसपास पैसे लग गए हैं। वो किसी अलग दिन मतलब अच्छे से बैठ के उसमें बताऊंगा कि हाँ फेस टू फेस आके कि कैसे कैसे मैंने किया था, क्या किया। लेकिन मोटा मोटी आप समझ लीजिए अभी तक मैंने तीन लाख रुपए लगाए हैं और तीन लाख लगा के अभी कुछ पचास हज़ार का तरह ही निकल पाया। अभी भी ढाई लाख में लॉस में हूँ और ऊपर से अपना जो मेहनत है वो तो अलग ही है। फिर भी मैं ये आशा नहीं छोड़ रहा हूँ, मुझे ये पता है कि फार्मिंग जो है, खेती बाड़ी कभी भी घाटे का सौदा नहीं है। तो वो जो थॉट प्रोसेस है, जो लोगों का सोच है कि खेती बाड़ी हमेशा से लॉस देता है, उस सोच को बदलने के लिए मैं खेती बाड़ी में आया हूँ। तो अगर आप चाहते हैं कि आप मेरे साथ रहें और आप देखें कि हाँ किस तरीके से हम इनकम कर सकते हैं, किस तरीके से इनकम आता है खेती बाड़ी में, तो आप मेरे चैनल के साथ बने रह सकते हैं, मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं मेरे चैनल को, ताकि हर एक चीज़ का अपडेट होता रहे, हर एक चीज़ का अपडेट आपको मिलता रहे। और मेरा और गाइस एक नया अपडेट है कि मैं अभी बैगन का कुछ पौधे, एक्चुअली मेरे एक दोस्त ने दिया है मुझे कुछ पौधे, तो अभी बैगन के कुछ 500 के आसपास उसने पौधे दिए हैं, तो वो मैं अभी लगा रहा हूँ, उसी में थोड़ा बिजी हूँ। तो ये कल तक एक वीडियो आ जाएगा कि कहाँ पे मैंने बैगन लगाया किस तरीके से। सो गाइस ठीक है, वीडियो देखने के लिए thank you, bye.